हेलो एवरीवन, मैं हूं amita और perfectrecipewithamita में आप सबका स्वागत। आज हम बनाने जा रहे हैं gehu ke aate से टमाटर और प्याज की एक बढ़िया सी पूरी। ये पूरी खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी है कि इसके सामने बाज़ार की कचौरियाँ और समोसे फीके पड़ जाएंगे। ये चटपटी, मसालेदार, बढ़िया सी टैंगी और टेस्टी पूरियाँ अगर चाय के साथ मिल जाए तो चाय पीने का मज़ा आ जाए। तो चलिए झटपट बनने वाली इस बढ़िया सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी के लिए सबसे पहले एक मिक्सी जार में मैंने ये लिए है एक चम्मच काली मिर्च के दाने। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी ये अजवाइन, एक चम्मच अजवाइन मैंने यहाँ पे लिया है। और उसके बाद हम डालेंगे ये एक चम्मच जीरा। ये तीनों चीज़ें मैंने भून के नहीं ली है, ऐसे ही कच्ची ही ली है। इन्हें हमें दरदरा सा पीस लेना है। और दरदरा सा इसलिए क्योंकि इसी मिक्सी जार में हम फिर पीसेंगे टमाटर, और टमाटर के साथ भी ये थोड़ी सी पिस जाएंगी, इसलिए शुरुआत में इन्हें दरदरा ही रखना है। और अब हम डालेंगे इसमें टमाटर। ये चार टमाटर मैंने यहाँ पे लिए हैं। टमाटर के बीज मैं निकाल रही हूँ क्योंकि हम टमाटर के बीज नहीं खाते हैं, इसलिए मैं निकाल रही हूँ। अगर आप खाते हो तो आप बीजों के साथ भी टमाटर पीस सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये सारे बीज अब मैं निकाल रही हूँ। और बीज निकालने के बाद इन्हें हम उसी मिक्सी जार में डालेंगे जिसमें हमने काली मिर्च और जीरा सब पीसा था। ये अब बीज निकाले हुए टमाटर मैं इसमें डाल रही हूँ। और इसमें अब मैं डालूँगी ये लहसुन। दस बारह लहसुन की कलियाँ मैंने छील ली है और ये मैं इसमें डाल रही हूँ। और ये लहसुन और टमाटर इस मसाले के साथ हमें पीस लेना है। ये देखिए मैंने पीस लिया है, फाइन पेस्ट करनी है हमें। और ये पेस्ट अब मैं एक बाउल में डाल रही हूँ। इसमें हमें कुछ और चीज़ें भी मिलानी है। सबसे पहले मैंने एक चम्मच ये हल्दी का पाउडर इसमें डाल दिया है। उसके बाद एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है। अब ये है कटी हुई प्याज। प्याज को आप हो सके जितनी बारीक चॉप कीजिए क्योंकि पूरियाँ बेलते वक्त हमें कोई दिक्कत ना आए। ये है कटी हुई हरी धनिया, वो भी मैंने इसमें डाल दी है। और अब जाएगा इसमें नमक। मैंने एक चम्मच नमक डाला है, अपने स्वाद के अनुसार आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। ये सारी चीज़ों को अब मैं मिला रही हूँ। इसे मिलाने के बाद अब हम डालेंगे इसमें ये गेहूं का आटा। मैंने दो कप गेहूं का आटा इस्तेमाल किया है। अगर आप बीजों के साथ टमाटर पीस रहे हैं तो शायद आपको गेहूं का आटा थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ सकता है। अब हम रोटी या पराठे की तरह इस आटे को गूंथ लेंगे। चम्मच की सहायता से मैंने इसे मिक्स कर दिया है, लेकिन आटा गूंथने के लिए चम्मच का कोई यूज़ नहीं है, तो मैं इसे निकाल रही हूँ और हाथ से ही आटा गूंथ लेती हूँ।
आटा लगाते वक्त हमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। हमने जो टमाटर की प्यूरी बनाई थी, बस उसी में जितना आटा जाएगा उतना ही हम यूज़ करेंगे। देखिए, ये आटा अब अच्छे से गूँथ चुका है और इसका अच्छा डो बन चुका है। अब मैंने हाथ में लिया है ये बिल्कुल थोड़ा सा तेल। वैसे तेल की ज़रूरत तो बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन कोई भी आटा गूंथते वक्त अगर थोड़ा सा तेल लेके इसे मसल लिया जाए तो हमें ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैंने तेल का इस्तेमाल किया है। और इसी तरह से हमें सेमी सॉफ्ट डो लगाना है। इसे हमें ना ज़्यादा सख्त करना है, ना ज़्यादा ढीला रखना है। मीडियम सेमी सॉफ्ट आटा हम गूंथ लेते हैं। ये अब तैयार है। इसकी छोटी सी लोई मैंने हाथ में ली है। हम इसकी पूरियाँ बेलेंगे। पूरी की साइज़ की ये लोई है और इसमें हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे। सूखा आटा बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है क्योंकि पूरियाँ तलते वक्त ये तेल में मिक्स हो जाता है और तेल बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। ये इस तरह से हम इसकी पूरियाँ बेलेंगे। हमें बहुत पतली पूरियाँ नहीं बेलनी, मीडियम थिक रखनी है, बिल्कुल इसी तरह से। अब ये सारी पूरियाँ मैंने बेल के तैयार कर ली है। इन्हें हम कर लेते हैं फ्राई। फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में ये तेल गरम करने रख दिया है। तेल हमें मीडियम गरम करना है, बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है। ये एक पूरी मैंने इस तेल में डाल दी है और इसी तरह से अलटते पलटते हुए हमें इन्हें फ्राई कर लेना है। इन्हें फ्राई करते वक्त हमें गैस की फ्लेम को रखना है मीडियम। हाई फ्लेम पे इन्हें बिल्कुल भी नहीं तलना है, क्योंकि अगर हम फ्लेम को हाई रखेंगे तो ये ऊपर से तो ब्राउन हो जाएंगी लेकिन अंदर से कच्ची ही रहेंगी। और अगर हम फ्लेम को रखते हैं लो तो ये बहुत सारा तेल पी जाएंगी। इसलिए मीडियम फ्लेम पे बिल्कुल इसी तरह से गोल्डन रंग आने तक हमें इन्हें फ्राई कर लेना है। अब ये पूरियाँ खाने के लिए एकदम रेडी है। दिख रही है ना एकदम टेम्पटिंग। आज की ये गेहूं के आटे से बनी टमाटर और प्याज की पूरी की रेसिपी आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हाँ, मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे ऐसी ही एक परफेक्ट रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, अच्छा अच्छा खाना बनाते रहिए, खाते रहिए और खिलाते रहिए।